स्वागत है आपका Aaj Ki Chaye पे। साहिबा ने तकरीबन एक डेढ़ घंटे पहले एक स्टोरी अपलोड की थी एंड uh, उसमें एक स्क्रीनशॉट है वहाँ पे गौहर खान जो है उन्होंने शायद साहिबा को मैसेज करा है that may you know Allah bless you with a baby very soon and इस बात को शेयर करते हुए साहिबा ने uh, लिखा कि आपका दिल बहुत बड़ा है, आप अपनी खुशियों के साथ दूसरों की कमियों का भी ख्याल रखते हो। इनडायरेक्टली कहीं ना कहीं मेरे कुछ सब्सक्राइबर्स को लगा कि ये टेक है ऑन जनाब एंड मैडम, बट मुझे यहाँ पे उससे भी ज़्यादा बहुत ही एक इंपॉर्टेंट बात डिस्कस करनी है जो कि मैं बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक समझती हूँ और हमारे व्लॉगर्स बहुत प्रमोट करते हैं। अ, एक औरत के वजूद की बात आज कर लेते हैं थोड़ी डिटेल में। आप लोगों को याद होगा एक व्लॉग में जाहिद ने साहिबा को कहा था मैं तुम्हारा मालिक हूँ, तुम्हें मेरी बात माननी चाहिए। वहीं दूसरी ओर हमें पता है कि साहिबा की एक प्रॉब्लमेटिक भाभी हैं जिन्हें हम मैडम भी कहते हैं बहुत प्यार से। उन्होंने कहा था कि एक औरत की लाइफ में उसका बच्चा और पति ही सब कुछ होता है। और उन्होंने अभी रिसेंटली एक और प्रॉब्लमेटिक बात कही थी कि you know अब लाइफ कंप्लीट हो, ऐसा कुछ कहा था कि अब लाइफ कंप्लीट हो गई है, अब हम सेटल हो गए हैं क्योंकि हमारे बच्चा हो गया, शादी हो गई है। आज ना मैं साहिबा को, मैडम को और हर एक उस इंसान को एक बहुत स्ट्रॉन्ग मैसेज देना चाहती हूँ। एक औरत अगर शादीशुदा नहीं है तो वो भी औरत है, उसका भी वजूद है, उसकी सेल्फ रिस्पेक्ट भी है और उसकी सोसाइटी में रिस्पेक्ट भी है। वहीं दूसरी ओर अगर एक औरत है जिसका कोई बच्चा नहीं है, शादी के एक साल तक, शादी के तीन साल तक, शादी के दस साल तक या ताउम्र, तो भी वो औरत है, उसकी रिस्पेक्ट उतनी ही रहेगी। She deserves respect and हमारी सोसाइटी को ये समझने की ज़रूरत है कि ये जो शादी है, ये जो बच्चा है, लाइफ में ये फेजेस होते हैं, फेजेस ऑफ लाइफ, ठीक है, किसी की लाइफ में होते हैं और हो सकता है कि किसी की कभी भी शादी ना हो, हो सकता है कि कोई विलिंगली कभी औलाद ना करे। ये सारे लोग जो है ना, जो भी फीमेल्स ये डिसीजन लेती हैं वो भी औरत है। इनकी इन बातों से कमी, एक औरत में कमी क्या मानते हैं हम कि उसको बच्चा नहीं हो रहा तो उसमें कमी हो गई। ऊपर वाले के कुछ डिसीजंस होते हैं, उनको रिस्पेक्ट करके चलना चाहिए। वो कब एक औलाद देगा, किसको देगा, वो उस पे है। यहाँ पे ऑब्वियसली किसी के बच्चा नहीं होता तो कपल्स ट्रीटमेंट कराते हैं, पर उसके बावजूद मैं कहूँगी एवरी वुमेन आउट there जो मेरी आवाज़ सुन रही हैं, मैं आपको एक चीज़ बताना चाहती हूँ, आप एक कंप्लीट वुमेन हो, हंड्रेड परसेंट हो, इसमें कोई शक नहीं है। अगर कोई कहता है कि एक औरत का वजूद उसके पति से है, उसके बच्चे से या शादी से ही है, तो ये तीनों लोग गलत हैं। ये उसकी लाइफ का हिस्सा हो सकते हैं, पर उसकी एग्जिस्टेंस इनसे नहीं बनती, बल्कि इन सारे रिश्तों की एग्जिस्टेंस एक औरत से बनती है।
औरतें ना होती, सृष्टि ना होती, ब्रह्मांड ना चलता। वो जिन परिवारों में कहा जाता है कि इसे बच्चा नहीं हो रहा, इसके पति की दूसरी शादी करा दो, या किसी परिवार में एक औरत को ताना दिया जाता है कि अभी तक बच्चा नहीं हुआ, उन सब परिवार से कहूँगी कि आपको शर्मिंदगी होनी चाहिए अपने इन शब्दों पे। और एक और चीज़, अपने आप से ही बहुत सारी औरतें, जैसे साहिबा ने कहा कमी है, उसने इस बच्चे अभी तक उसको पूरी उसका एक साल भी नहीं हुआ शादी को, और वो एक कमी मान के बैठ गई है। जबकि साहिबा को तो अंदाज़ा ही नहीं है कि मेरी इतनी सारी सब्सक्राइबर्स हैं, उन्होंने मुझे मैसेज करा है, पता है उनका कितना दिल दुखता है इन बातों से। मुझे ये कहती हैं कि मैं तो जज कर रही हूँ अपनी एग्जिस्टेंस को, कि ये लोग जो कहते हैं बच्चा कंप्लीट करता है, बच्चा ना हो तो कमी होती है, तो क्या मेरी एग्जिस्टेंस है नहीं क्या? क्या मैं एक औरत नहीं हूँ पूरी तरीके से? क्या मैं कॉम्पिटेंट नहीं हूँ लाइफ में? तो मैंने उनको बोला ये आपका मिथ है दिमाग का, आप बहुत ही ज़्यादा कॉम्पिटेंट हो लाइफ में, you deserve the best irrespective of the fact कि आपकी शादी हुई है कि नहीं हुई, आपको बच्चा हुआ है कि नहीं हुआ, या फिर शादी के कितने साल बाद बच्चा हुआ है। कमाल हो गई। अब इन बातों के बेसिस पे औरतों का वजूद जज किया जाएगा। और तुम्हारे भाई भाभी को जो बच्चा हुआ है, क्योंकि लोग समझते हैं कि जो टोन मार रही है कि वो अपनी खुशी में शायद इसका दुख भूल गए। इस बात पे तो मैं कहूँगी कि यहाँ पे मैं याद दिला दूँ सब लोगों को, साहिबा बिल्कुल गलत है। बिकॉज द फर्स्ट थिंग, जब, अ, किन्नर समाज के लोग, अ, इसकी भाभी के घर आए थे, तो द फर्स्ट थिंग जो इसकी भाभी ने की थी वो ये था कि आशीर्वाद दिलवाया उन लोगों से साहिबा को। ऑफ कोर्स उनको याद है, पर अगर वो उसका दुख बार बार याद करवाते रहेंगे या करते रहेंगे तो क्या इसको हर्ट नहीं होगा? इतना बड़ा वीडियो बना था, आज तक कोई नहीं भूल सकता वो बद्दुआ वाला, जहाँ पे इसके भाई ने कहा था, लोगों ने comment करा था कि सब ठीक तो है, तो आगे से ईद के अगले दिन इसके भाई ने वीडियो बना के कहा था और तो शर्म करो और तो बद्दुआ लगेगी। ये सब कुछ इसने खुद कहा था। क्यों? क्योंकि लोग जब comment कर रहे थे तो कह रहा था वो तुम्हारे comment से वो हर्ट होती है, तो वो अब तुम्हें तुम्हारी कमियां क्यों याद दिलाएंगे? और उन्होंने ब्लेसिंग दिला तो दी तुम्हारी भाभी ने। देखो साहिबा, सब्र जो होता है ना वो सबसे बड़ी चीज़ होती है। और यहाँ पे जब तुम्हारी शादी को एक साल भी नहीं हुआ तो मुझे समझ नहीं आता कि तुम किस कमी की बात कर रहे हो। तुम्हें तो सिर्फ और सिर्फ ऊपर वाले का शुक्रिया अदा करना चाहिए कि तुम्हारी लाइफ में इतनी सारी खुशियाँ हैं। कितने सारे लोग हैं उनकी तो फैमिली भी नहीं होती, जो अनाथ आश्रम में होते हैं उनका तो कोई भी नहीं होता, उनसे ज़्यादा कमी है क्या तुम्हारे पास? और ऊपर वाला जब देगा तो ज़रूर एक ब्लेस सोल देगा, वो तुम्हें एक प्यारा सा बच्चा देगा। पर अगर तब तक आप ये कहते रहोगे कि आप में कमी है, ये सब, ये आपकी जनता को, आपके व्यूअर्स को इम्पैक्ट करेगा। बिकॉज अल्टीमेटली आपके जो व्यूअर्स हैं उनमें बहुत सारी ऐसी औरतें भी हैं जो अपने आप में कमी फील करेंगी जस्ट बिकॉज उनको आज तक औलाद नहीं हुई। तो मैं बस इतना कहूँगी, प्लीज़ आपको ऐसा सोचने की या फिर ऐसा फील करने की ज़रूरत नहीं है। ऊपर वाले के हाथ में कुछ छोड़ दीजिए और अपने आप को और अपने वजूद को इन चीज़ों से जज करना भी छोड़ दीजिए। एक ही पैमाना है अगर आपको किसी को जज करना है, वो है उसके कर्म।
और उसका किरदार। अगर कोई शादी में धोखा दे के भाग के उसको चीट करके उस इंसान को और दूसरे के साथ अपनी लाइफ बसा के अपने आप को आइडल दिखा रहा है तो हंड्रेड परसेंट वो इंसान सही नहीं है और वो सोसाइटी के लिए एक बैड एग्जाम्पल है। अगर कोई पैसों के पीछे किसी से प्यार निभा रहा है तो वो भी गलत है। ये यूज़ एंड थ्रो का जो कॉन्सेप्ट फॉलो कर रहे हैं लोग आजकल, वेदर इन अ रिलेशनशिप और इन केस ऑफ फ्रेंड्स, कुछ तो आजकल अपने माँ बाप के लिए भी सफ़ेद खून हो गए हैं। माँ बाप ने जब तक पाला प्यार से तो खुश है, और एक टाइम के बाद जब इंडिपेंडेंट हो जाते हैं तो अपने माँ बाप पे एक एक खर्चा उन पे एहसान जता के करते हैं। ऐसे लोगों को आप जज कीजिए ना, हंड्रेड परसेंट कीजिए। और यहाँ पे मैं किसी पर्टिकुलर यूट्यूबर की बात नहीं कर रही हूँ, आम ज़िंदगी में तो आपको लेफ़्ट राइट सेंटर ऐसे लोग बहुत मिलेंगे, इनको खुलेआम जज करेंगे ना, कोई इशू नहीं होगा। पर जिस चीज़ पे एक इंसान का जोर नहीं है, वो मैटर्स जो भगवान के हाथ में है, शादी, बच्चा, ये सब कुछ, इससे किसी को डिफाइन मत कीजिए। और एक औरत को तो बिल्कुल भी नहीं, बिकॉज एक औरत एक घर को संभाल के और साथ में मिला के चलती है, और उसके बाद पूरे दिन there are so many women out there जो बाहर काम करती हैं, घर भी संभालती हैं, उनको एंड में ये सब कुछ मिलेगा। मतलब सब कुछ करने के बाद भी उनका वजूद रिड्यूस कर दिया to their spouse, to their marriage and to their child. ये गलत है। चलिए आज के लिए इतना ही। और ये स्पेशल मैसेज है for each and every female subscriber और viewer of my channel. I just want to say this कि डोंट गिव अप, लड़ते रहिए अपने राइट्स के लिए, लड़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। आज के लिए इतना ही। Do not forget to like, share and subscribe to Aaj Ki Chaye. Thank you so much for tuning in to Aaj Ki Chaye podcast.